हाई दोस्तों अब बात कुछ ऐसा है आप में से बहुत सरे ASUS Genphone Max Pro M1 उसर्स और बहुत सरे यूटिवर्स आप ये कह रहे हूं ASUS Genphone Max Pro M1 में अप्टर ओफिशिल स्टेबल पाई अपडेट इसमें बाई डिफॉल्ट क्यामरा टू एपियाई को एनेबल नहीं क्या गया है पर मैं आपको 100% गरेल्टी के साथ कह रहा हूं अप्टर ओफिशिल स्टेबल पाई अपडेट ASUS Genphone Max Pro M1 में बाई डिफॉल्ट कैमेरा टू एपियाई को एनेबल क्या गया है अब ये तो मैं हाँ में फेक नहीं रहा हूं क्योंकि इसका प्रूब मैं आगे जाके आपको वीडियो में दूँगा साथ में मैंने मेरे ASUS Genphone Max Pro M1 में बाई वीडाउट रूट स्टेबल लेटेस जी कैम को इंस्टॉल क्या है अब यूज भी कर रहा हूं तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिरेक्ली ये से यार करूँगा आपके ASUS Genphone Max Pro M1 में अप्टर ओफिसियल स्टेबल पाई अपडेट आप कैसे वीडाउट रूट स्टेबल लेटेस जी कैम को या गूगल पिक्सल 3 कैमरा को आप इंस्टॉल कर पाओगे और कैसे यूज करोगे साथ में मैं आपको लेटेस जी कैम जो स्टेबल जी कैम है गूगल पिक्सल 3 कैमरा उसका फीचर्स क्या है जैसे 4K जैसे EIS, फ्रॉंट में EIS, नाइट साइट ये कैसे काम करता है वो भी दिखाऊँगा और फीचर्स भी बताऊँगा साथ में यहाँ पे जो बाइट डिफॉल्ट आपको इसाजेंट पून मैक्स पूरेमवन में कैमरा मिलता है उसके साथ जो गूगल पिक्सल 3 कैमरा है स्टेबल उसका कंपारजन भी करके दिखाऊँगा यानि पिक्चर्स में वीडियोस में क्या आपको डिफरेंट मिलता है साथ में रहिए देखते रहिए बाइदावे मेरा नाम है शुमोन आप देख रहो ग्याजेट्स वाला दैडविंग सेट चलून कोरबोनाद देडी शुरू करी ता तारी ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ एक चोटा सा इंफोर्मेशन सेयर करना चाता हूँ मेरे चैनल पे 5 स्मार्टफोन का गीवावे स्टार्ट हो चुका है और रेजल्ट भी बहुत जल्द आ जाएगा और यहाँ पे आप जिच सकते हो 、Redmi Note 7 Pro Blue Color चार जीवी 64g वाला वैरियन आप जिच सकते हो Redmi Note 7 तींजीवी बत्त्री जीव वाला वैरियन बलक कलर आप जीच सकते हो Poco F1 Red Color चाय जीवी 64g वाला वैरियन साथ में आप जिच सकते हो यहाँ पे दो फोन ASUS Zenfone Max Pro A1 और Max Pro M2 चार्जी में 64GB वाला वारियन ब्लू और गोल्ड कलर में और इसके साथ अब जिश सकते हो ये देखो P-Tron का एक wireless Bluetooth speaker आपको क्या करना होगा इस वीडियो के description पे मैंने giveaway वाला वीडियो का लिंक छोड़ दिया है जाइए क्लिक कीजिए देखें पार्टिसिविट कीजिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं अब ये तो सच बात है अब टर ओफिशल स्टेबल पाई अपडेट ASUS Zenfone Max Pro A1 में Camera2 API को by default enable क्या गया है अब इसका proof क्या है आप देखें यहाँ पर मैंने एक एप को इंस्टॉल किया है जिसका नाम है Camera2 API चेक यानि आपके फोन में Camera2 API enabled है या Disable है ये आप चेक कर सकते हो तो इसको उपेन करने के बाद आपको green कलर में सब राइट दिखाएगा इसका मतलब आपके फोन में Camera2 API enabled है जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हो सब आपको green कलर में दिखा रहा है यानि ASUS Genpoint Max Pro 1 में बाइडिफॉल्ट Camera2 API को enabled क्या गया है अप्टर Official Stable Pie Update अब ये भी सज बात है जो latest Gcam है यानि Google Pixel 3 कैमरा वो ASUS Genpoint Max Pro 1 में उतना अच्छे से काम ही नहीं कर रहा है वाइड वाँ पे बहुत सरे features missing भी हो रहा है और बारवर forced off हो रहा है और close हो रहा है पर मैंने बहुत experiment के बाद hard work के बाद मैंने एक stable latest Gcam यानि latest Google Pixel 3 कैमरा APK file को install क्या है download क्या है और use कर रहा हूँ अगर आप install करना चाहते हों या latest Gcam version यानि Google Pixel 3 कैमरा का APK file तो भाई इस वीडियो के description पे जाओ वाँ पे मैंने Gcam यानि latest Gcam का जो file link है वो download link मैंने नीचे में छोड़ दिया है description पे जाओ और install करो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा smoothly मक्खन की तरह चलेगा और आप जरूर comments कीजिएगा अब ये वीडियो तो चलता रहेगा इसके पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई मेरा प्रायास अगर आपको पसंद आ रहा है कर देना एक लाइप और thousand जरू कर देना तो चलिए अब ये जो Gcam है ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है चाहे वो front camera हो या rear camera उस फाइल को डाउनलोड करने के बाद जब आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरह का user interface देखने को मिलेगा अब यहाँ पे आप install कर लो मैंने already install कर लिया है यह देखे यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने install कर लिया है जो latest Gcam version है या Google Pixel 3 जो camera है उसको देखे जो latest Gcam version है यानि Google Pixel 3 camera वो मैंने यहाँ पे install कर लिया है और open करने के बाद कुछ आपको इस तरह का user interface देखने को मिलेगा एकदम latest है सब features आपको यहाँ पे मिल जाएगा और हाँ इसको install करने के लिए आपको root करने का जरूरत नहीं है यह देखिए यहाँ पे आपको बहुत सरा option मिलता है जैसे यह camera यहाँ पे आपको portrait mode मिलता है यहाँ पे आपको panel of remote मिलता है यहाँ पे आपको lens blur मिलता है और यहाँ पे आपको मिलता है video recording अब video recording के बाद आपको यहाँ पे मिलता है more अब more में आपको यहाँ पे night sight मिलता है photo spare मिलता है photo booth मिलता है slow motion मिलता है lens मिलता है और settings तो चलिए settings में जाते हैं अब सेटिंग्स में जाने के बाद यहां पर आपको जेस्टर ग्रीट टाइप बहुत सार फीचर्स मिलता है पर यहां पर बात करूंगा वीडियो के बारे में यह देखे बैक कैमरा वे आपको जो यूस्डी अल्टर यूस्डी या 4K 30fps पर ऑप्शन मिलता है यहां यहां पर एनेबल है अब यह देखे वीडियो स्टेविलाज़शन यहां पर आपको मिल जाएगा पर जो बहुत यह अच्छ लगा मुझे आपको वीडियो में फ्रॉंट कैमरा के लिए भी आपको याइस मिल जाएगा तो चलिए देख लेते हैं अब यह देखिए बैक कैम कर दा है बहुत ही butter smooth काम कर दा है अब यह देखिए यहां पे आपको टाइमर मिलता है यह देखिए उसके बाद यहां पर आपको HDR मिलता है इनहांस को आउन करते हो तो आपका picture quality घजब काएगा उसके बाद यहां पे देखिए यह वाला और यह आपको बहुत सारा features मिलता है जैसे cloudy, sunny, fluorescent, etc. और यहाँ पर आपको flash का option मिलता है. इसे मैंने आपको कहा था, आपको night sight का option भी मिल जाता है. यानि ये low light में बहुत ही अच्छे से काम करता है. चलिए, एक picture देख लेते हैं, यहाँ पर यह देखिए. और यह देखिए. बहुत ही fast हैं, और आपको stable करके रखना होगा. यह देखिए, night sight में कुछ आपको इस तरह का picture quality मिलता है. कितना crisp हैं, कितना clear हैं. पर unfortunately, यहाँ पर आपको एक चीज़ missing मिलेगा. यहाँ पर slow motion तो दिया गया है, पर आप जब slow motion को touch करते हों, तो यह जो एप हैं, यह off हो जाता है. यह देखिए. तो यहाँ पर एक इसू है. जब यह fix हो जाएगा, मैं फिर और एक वीडियो के साथ आ जाऊँगा. यहाँ पर आपको lens का option मिल जाएगा. तो अगर कोई भी objects के पास आप रखते हों, तो यह तुरंट आपको इसका information दे देगा. देखिए, यहाँ पर आपको results दिखा रहा हैं. webcam को install करने के बाद, जो picture quality है, वो काफी गजब का आपको मिलेगा. काफी गजब का. और हाँ, कहीं न कहीं, जो SSJNPON Max Pro 1 का rear camera और phone camera, यह काफी अच्छा हो गया है. मैंने बहुत सारा picture इस से लिया है. और आप देख सकते हों, आगे के आपको कैसा quality मिलता है. देखते रहिए. तो सही में, जो Gcam है, यहां पर SSJNPON Max Pro 1 में, बहुत अच्छे से काम कर रहा है. सही में, camera quality काफी अच्छा हो गया है. जटकास हो गया है, SSJNPON Max Pro M1 का front camera and rear camera Gcam को install करने के बाद.